अधर्णिय दर्शक ब्रेंद यहारू सवय मा ओम आदी को आत्मिय अभिबादन ओम आदी गुरुबाडी कारेक्रम मारफत हमी परंपुजय बाल ग्यानी गुरु आधित्य जीवबाट प्रदान गरिये का दिभ्य बाड़ी अम्रिद बाड़ी र महत्तपुर्ण जीवन उपयोगी उदगार हरुलाई बाड़ दयाये का सो आजकोद क्रम मां हमी ज्यान के हो जीवन मां ज्यान को महत्तप के हो ज्यान को गरिमा के हो जीवन मां बिचार लाई परिस्कृत गरना ज्यान कती आवश्यक्ष आधि विश्यमां चर्चा गरने छो एक पटक ध्यान शाधना को सिविर चली रहे को थियो ध्यान शाधना को ते उटा प्रसंग मा ज्यान की हो भक्ति की हो वन्ने जिग्यासा उठ्यों त्यस्क्रम मा परम्पुज्य बाल ज्यानी गुरुदेव उपस्तितुनु वायो रा आफनाती सुकोमल हात ले ज्यान को परिवासा यसरी दिनु वायो पानी मा तिमीन दुई जाना डुबदै छवु एक अरका को हात समायर डुबदै जादा एक लहरा हात ले बेट्यो तर मात्र एक ले त्यो लहरा को सहायता ले एक मात्र बच्छ त्यस्तो बेला आफनो हात त्यो मित्रको हात बाट छुटाई त्यो लहरा मा त्यो मित्रको हात थमाई उसलाई बाहिर निकाली आफु डुबनु नई सचेतना हो ज्यान हो आफनो बंदा अरुको जीवन महत्तपुर्ण लागनु नई ज्यान हो यसाई मा अरुको दुख कष्ट पिड़ाबात्च मुक्ति दिलाई कष्ट पिवन तयार छू बन्ने सोज को विकास हुनु न ज्यान हो ज्यान आफनो बंदा अरुको जीवन महत्तपुर्ण लागनु नई ज्यान हो यसाई सार संदेशलाई प्रस्तुत गुरुबाडी ले उजागर गरेको सा अन्य बिविन्न संदरवारु मा ज्यान को परिवासा ज्यान को उपादेता ज्यान को महिमार महत्तव का ब प्रकास पार्णवायक ति यो ध्यान बाटनें डिभ्य ज्यान को मार्ग दर्शन मिल्द छा वास्तमा ज्यान स्वयंभू उन्छ अर्थात ज्यान को लागी बाहिरि स्त्रोत चाही देनग्यान अंता करण बाट प्रस्पुतित उन्छा जसरी सुरिय दय चितीज बड़ा गग नंगर उदायको देहीं चाए. उदावनलाए पहाड बड़ हिमालको कंधराको मूलवड उदायको देहीं चाए तरस्वुर्य आफनो चक्रमा उन्चा, सुरिया आफनो क्रमा गुमिरेक उन्चा, ज्यान ब्रहमाणड माचा सरवत्र सा रत्यसको उधगंबने कुछ ए अंतर आत्मा नहीं हो रत्यों अंतर आत्मा को प्रकास लाया अनुभूती गरने माध्यम सें ध्यानों यसर्थ परम्पुज्य बाल ज्यानी गुरु आधित्य देव समझावनों छा ध्यान वाट नहीं दिभ्य ज्यान को मार्ग दर्शन मिल्द सा औरु ज्यानत पड़ेरा लेखेर किताब बाटा पुस्तक बाटा विविन संचार माध्यम बाटा हमिले प्राप्त गरसों तरह दिभ्य ज्यान दिभ्य ज्यान त्यों हो जुन ज्यान प्राप्त गरी शके पसी जीवन का सवय ब्रहम हरू सवय ब्रांती हरू सवय अल्पसोच हरू सवय दुर्गुण हरू पत के हो राजपत के हो बास्तमा जीवन को परियाहय के हो त्यसको अनुभूती गरावने ने दिभ्य ज्यान हो बिविन्न प्रसंग अरुमा परंपुझे बाल ग्यानी गुरु आधित्य ले ज्ञान का विशय मा चर्चा गरदे आउनु बैको छा आफनो बहुत पुण लेख अलिये को बेला ज्यान को भ्यक्षिन लगाई शान्ति को विगूल फुकौँ वास्तम्मा एति खिरा कोवीड नामक महामारी सरवत्र सा एक वाइरस को रुपमा सा तरह योवन्द अपनी खतरनाग वाइरस अज्यान हो अज्यान वने को साचो नचिन्न हो एति ठूलो भीत् सब्सकोब्जश तूलो संसार शडिकूती 정 utilizz वंद आरस तरह त्यसको व्यको डोकार द्वार उगारने शाचो चीने शाचो को पईचान गर न शक्यान वने त्यों विशाल वंद आरका मळी माणिक्य अस धन संपती शून्चा धी बाट्धा मी प्रवावät उन सक्द्यनों स्वामित्ता हमिले प्राप्त गरना सक्षाग देनों तेस तई तपाइं वह हाद बाट अध्यारों मा कई कोरणे परने हराउंचा, शून हराउंचा लाख़ोँपर निकाद तष cuanto दे मुल्या ठोहरी चारुपिया मा चारा खोजी ने बस्तु करणो रुपिया पर नेचा ज्यान वनेको शुणदा हेरदा अनुभब गर्दा सानो जस्तो लाग्सा शुत्र रुपमा उंचा त्यारा त्यसले जीवन को सच्छिद आनंदको सत्यम शिवम सुदर म को द्वार लाइ खोल दिन्छ ये यथार्थलाई प्रस्तुत गुरु बाड़ी ले सम्जावन खोजी रहेको छा कि अज्ञान ताको वाइरल फाइलियेको वेला ज्ञान को वैक्सिन लगाई एति खेरा हमी महामारी विरुद्धक वैक्सिन लगाई रहेका सों पंग्ती मा लागे रह सब इला चाहना छिटो बंदाछी टो ट्यो वैक्सिन आमिले प्राप्त अगरों त्यसेगरी यदि हम रोटा अना ग्यान को वैक्शीन ब्रामबात अ मुक्ति होने चेतना को वैक्सिन लगाऊने हो वने हम रोजीवन स्वता प्रकासी तूं श्वता प्रश्पुटी तूंच और में जीवे मा सरधा सतम प्रसन्न ता मस्त सत उदै शुख शान्ती चैन का साथ शय बर्सको जीवन बाचन सक्षों इसते विविन्न किसिम का विविन्न प्रकार का विविन्न प्रकृति का रहामरो अंता चक्षुलाई खोली दिने ज्यान का सुत्रहरू परम्पुज्य गुरुदेब बाटा निरंतर आई रहे का उन्छन। एक संदर्वमा वहाले यसकिसिम को गुरुबाडी प्रस्तूत गर्णुबायों हर परिचय बाट मुक्त रहन सके मात्र मोक्षय प्राप्त हुन्छा। प्रस्तूत गुरुबाडी को आसय अत्यन तेई गहन तरह सरल्छा। सबय को अंतिम लक्षय बनेको मोक्षय हो, मोक्षय बनेको मुक्ती हो, मुक्ती बनेको बंदन अरु छुटनु हो, तपा हामी सबय को बंदन छुटनु परसा, तपा हामी ब्यभारिक बंदन मा परदा, रोग को बंदन मा परदा, विचलित तुन्छों, आत्तिन्छों, मोक्षय बने को ज्ञान को पराकास्था हो ज्ञान को सर्वत्तम बिन्दु हो सर्वत्य अवस्था हो रह मोक्षय बने के ज्ञान स्वाधना द्वारा अर्थात नित्या नित्य वस्तु विवेक ज्ञान नित्य के हो अनित्य के हो सदै रही रहने के हो अक्षय के हो छय भाहर जाने क्यों तो दूइटा को जुन विवेक बुद्धी प्राप्त हुनुच पर्षा उन्षा त्यसलाई ज्ञान वनिंसा रग्यान को पराकास्ट आम पुगे पछी आमिले मोक्ष प्राप्त हुन्सा परंपुजय बाल गयानी गुरु आधित्य देवले नहीं यो कुरा हमिल का विशयरू पद्धिष्टगर ने परंपुजय बाल योगी आधित्य ले अबको क्रम मा यो गुरु बाड़ी दिनु भये हो आमी सबै अध्यारों मा लड़ खडाउं देई मात्र वायू को सहराले जिये का जीव हों उज्वल किरण सहीत ज्यान को चक्षुले मात्रई पनी जीवन शक्ने आधार विद्ध्या हो जस्विना जीवनू ज्योती बिना को नयन तुल्य हो वर्खरे प्रस्तुद गरिये को गुरु बाड़ी तपैं हमरो जीवन का लागी संजीवनी शवान छा जस्मा तपैं हमरो जीवन मा ज्यान को महत्व क्यों र अध्यार वाट उज्यालों मा जानका लागी आमरो लड़खडाउंदे गरे को खुट्टा लाई कसरी सवल बनाऊ सह किसको आशाय प्रस्तुद गरिये को थियो एक दमाई समुझ्जल प्रज्वलित की dif लोगाम पर सह हमरो आखंग अध्यान को अंधकार अर्था अज्यान को अंधकार हटे रा ज्यान को मारग दर्सन प्राप्ताउंच में गूरु घितहमा बनिये को सा अज्यान ती मिराओं अज्या ज्यान नजना सलाके किना अरथफ अग्णा मुख को ले अगाव माने स्वाओं दिखन थाल छोँ। पत्थर मा सालीग्राम, दूद मा पंचामरेत, गाई मा गॉलोचन देखनू बनेको। इनें बस्तुन यही शंसार हो, यही दुनिया हो, यही दृष्टी गोचर भई रहेको प्रिथिवी हो, तरहा आमरो हेराई मा फरक पर सह। आमरो दृष्टी, विच जीवन रनिसकर सवेलाई प्रवावित गरने यो ज्ञान नहीं हो त्यसकारण यसलाई बिध्या वनिये को सब बिध्या को और को नाम विशुद्ध ग्यान बिध्या ज्ञान प्रग्या इपरियाए वाची सब्दाउन प्रस्तुत गुरुबाडी का माध्यमबाट परम जे बाल ग्यानी गुरुदेवे ज्ञान का विशय मा अरूपनि थुप्राई गुरुबाडी हरु दिनुबाएको अबको क्रम्म वहाले एक अबसर één में दिनु भाएको यह गुरुबाडी भक्तीर अज्यान ले निपूर्ण साधक ले नई, अलोकिक अध्भूँच सक्तीर शांती सहित को अशीम स्वतंत्रता सहित को जीवन जीवन शिकाओं छा प्रस्तूत गुरु बाड़ी एक सादक का लागी ठुलो मार्ग दर्सक्षन एक जिग्याशु का लागी ठुलो समाधान हो एक मुमुक्षु का लागी ठुलो मुक्षय मंत्र हो एक अभिप्षु का लागी ठुलो मुक्ति मंत्र हो वास्तम्मा तपा हमरो दुई टा आखाले हेरे जस्ते हमरा दुई आखा ज्ञान रवक्ति को आखा उन परश। परम कुझे बाल ज्यानी गुरु देव प्रस्तूत बाडी का माध्यम बाटा हमिलाई सम्झाव देवन उन्छा कि जब हमरा दुई नयन मा भक्ति रग्यान उन्छा आमर पूरख आमर पुरुशार्थ अ बंदन अरू पारिवारिक बंदन अरू रविविन्न सामाजिक बंदन अरू बाहिर वाट रही राइर अंचन तरा आत्मिक रुपले हटेर जान्षन वास्तम्मा ज्यांद्र वक्ति जीवन को सरवोच्छ कलाओ यसकारण ज्यांद्र भक्ति ले आमरा नयनला पुरख ऐम्रा परिष्ठ्रम् आमरा हातलाए ज्यांद्र वक्ति ले अनुप्राडित्र अनुप्रेरिद गर्नु परस बन्ने प्रस्तुत गुरू बाडी को आसयो ज्यान शाधना ज्यांद्र विध्याको परिचरचा गर्ने क्रम्मा aparece बाल ग्याने गुरू आ प्रस्तुत गुरुबाडी का माध्यम्बाटा आमिलाई अनुभूती गरावदे उनुट कि यदी आत्मा को ज्योती उजागर भायो वने भीत्रको आत्मा को प्रकास जब हमरो अंतर चक्षू लाई इसपर्श गर्षा त्यों प्रकास प्रकासित भाईशा के पच्छी आमी एकई छाओ बसे रहा सारा दुनिया लाई देखना निहालना अब लोकन रशाष्वादन ग बहुतिक दुनिया रहा के दुरी सम्मको दुनिया लाई मतरे देखस तरह अंतर करण को आखाले अंतर चक्षू को आखाले आत्मिक आखाले अद्रिश्य दुनिया लाई अलोकिक दुनिया लाई पारलोकिक दुनिया लाई रहा शुक्षमर कारण सत्ता लाई समेथ देखन शक्स यसकारण बाहरी चक्षुले आजिवी का आर्जन गरों भीत्री चक्षुले आध्यात्मिक ता आर्जन गरों बहुती की बाहरी चक्षुको बिशय हो बने आत्मी की आंतरिक चक्षुको बिशय हो आमी ये सरी आंतरिक चक्षुलाई निरंतर खोल देजाओं ये आवान परम्पुज्य बाल्ग्यानि गुरु देवले गरुनु बयकुष ज्ञान सम्मंधी इनाई महावाडियरु का साथ मा आजे कुछ कारेक्रम बाटा हमी विदालिन छों फिरी अरको एपिसोड मा अरको उपक्रम मा विविन्न महत्तपुण गुरु बाडियरु का साथ उपस्त ओमादी महादेव शंकरा महाराज शंकरा आधिदेव शंकरा आधिでव शंकरा त्रियाल दर्शि शंकरा त्रिनेत्रधारी संकरा आदि देव शंकरा नगे शुराए शंकरा आदि देव शंकरा पिताम बराए शंकरा पिंडे शुराए शंकरा आदि देव शंकरा आदि देव शंकरा आदि देव आदि देवा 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 आदि मंत्र मुक्षद्वार आदि मुस्कान सर्वत्र बासन आदि शक्ति अलोकिक थाम खोर देव शंकरा आदि देवा आदि देवा शंकरा देवा आदि देवा आदि देवा आदि देवा आदि नयना गंगा सागरम आदि लेला खृष्ण चरेत्रम आदि गाथा शोर्या जगता आदि जीवन सर्वसमर्भण आदि देवा आदि देवा आदि देवा आदि देव शंकरा आदि देवा आदि देवा आदि देवा आदि देवा आदि देवा आदिदेव शंकरा भोले भंडारी शंकरा गंगोत्रदारी शंकरा आदिदेव शंकरा आदिदेव शंकरा काल भैरब शंकरा डोले शोराय शंकरा आदिदेव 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 शंकर झाल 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 झाल